नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल में। आज का हमारा विषय है राहु रेखाएं। राहु रेखाओं के जीवन पे पड़ने वाले प्रभाव। राहु रेखाएं जब हथेली के इस भाग से निकलती है तो वो आपकी आयु रेखा, हृदय रेखा, मस्तिष्क रेखा, हृदय रेखा, मस्तिष्क रेखा, आयु रेखा और आपकी भाग्य रेखा को भी काटती है और इसे प्रभावित करती है। आज हम इसी के विषय में जानेंगे कि रेखाएं जब इन सभी को काटती है तो उनके क्या-क्या अलग-अलग प्रभाव और दुष्प्रभाव होते हैं। राहु रेखाएं सबसे पहले होती कहाँ है? किसी गलत रेखा को आप राहु रेखा न समझ लें, इसलिए हम बता रहे हैं कि राहु रेखाएं जो होती है अंगूठे के ये मूल वाले भाग से निकलती हुई कुछ रेखाएं आपकी हथेली में इस प्रकार की दिख सकती है। ये देख लीजिए, इस प्रकार की रेखाएं आपकी हथेली में दिख सकती है। ये जो रेखाएं हैं ये राहु रेखाएं हैं। ये रेखाएं अक्सर यहाँ से निकलती है, कभी-कभी आपकी आयु रेखा, भाग्य रेखा को काट देती है। यह बहुत सारे जातक की हथेली में कई संख्या में राहु रेखाएं देखने को मिलती है, कई एक संख्याओं। तो आपने समझ लिया कि राहु रेखाएं इस क्षेत्र में पाए जाने वाले इन रेखाओं को राहु रेखा कहते हैं। आयु रेखा को जब तक ये राहु रेखा नहीं काटती है ये आपके जीवन में बहुत ज़्यादा दुष्प्रभाव नहीं दिखला सकती है। इस बात पे ध्यान दें। यहाँ पे बहुत ज़्यादा रेखाएं हैं तो आपको इससे घबराने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। ये रेखाएं अगर आपके जीवन रेखा से दूर खड़ी है, थोड़ी सी भी दूर है, तो इसके प्रभाव एकदम से क्षीण होंगे। लेकिन जब ये रेखाएं आपके इस आयु रेखा को छू देती है तो इसके थोड़े से प्रभाव देखने को मिलेंगे, इतने प्रभाव, लेकिन आपको ये रेखाएं से विचलित होने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। इसके थोड़े से क्षीण प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे जब ये आपकी आयु रेखा को छू देते हैं। तो अगर ये जीवन रेखा को छूते हैं तो जीवन रेखा को छूने से सिर्फ आपके जीवन मतलब आयु को ही प्रभावित नहीं करते हैं, आपके स्वास्थ्य को भी प्रभावित कर सकते हैं, आपके दाम्पत्य जीवन को, मतलब आर्थिक रूप से, मानसिक रूप से और सामाजिक रूप से और आयु को, सभी को ये प्रभावित करते हैं। लेकिन ये छू रहे हैं तो आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। लेकिन जब यही रेखाएं आपकी आयु रेखा को काट देती है तो इतना तो तय है कि जीवन के इस भाग में ये जितनी उम्र पड़ती है, उम्र को बांटना हमने सिखाया है, आप देख सकते हैं, ये जिस उम्र में पड़ती है उस उम्र के आगे से बाद तक, ऐसा नहीं कि काट दिया तो सिर्फ इसका छः महीने प्रभाव रहेगा, ऐसा नहीं है। अगर ये आपकी आयु रेखा को इस उम्र में काट दिया तो इसके प्रभाव कुछ लंबे समय तक भी चलते हैं। वह हथेली की अन्य रेखाओं की स्थिति पर निर्भर करता है कि वह अपने कितने मजबूत प्रभाव छोड़ सकेंगे। आपकी ग्रहों की, अन्य ग्रहों की अगर स्थिति बहुत शुभ है तो राहु उसमें बहुत ज़्यादा आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। लेकिन अन्य ग्रहों की स्थिति आपके हथेली में अगर ये सब ग्रहों की स्थिति निगेटिव है तो राहु आपको ज़बरदस्त नुकसान पहुंचाने वाला है।
अगर यही राहु रेखाएं अक्सर देखते हैं कि भाग्य रेखा को भी काट देती है, तो भाग्य रेखा को काटना का मतलब आर्थिक रूप से आपको नुकसान होगा, आपका कार्य में व्यवधान आएगा, आप जो भी कार्य कर रहे हैं वहाँ नुकसान पहुँच सकता है, आपको आर्थिक, सामाजिक, मानसिक तीनों नुकसान होने वाला है। ये रेखा आगे बढ़ते हुए मस्तिष्क रेखा को काट दे, अब आपको मानसिक रूप से बड़ी समस्या भी आ सकती है। ये समस्या किसी भी रूप में आ सकती है, व्यवसाय से संबंधित, कार्य से संबंधित, परिवार से संबंधित, स्वास्थ्य से संबंधित, ये सब समस्याएं आपको कई रूप में घेर सकती है। और ये जो रेखाएं हैं, ये छोटी-छोटी रेखाएं, ये खास करके आपके जो है अपने लोगों के द्वारा खड़ी की गई समस्याओं को भी दिखलाता है, जो आपके निकट के लोग हैं, परिवार के लोग हैं, सगे संबंधी हैं, मित्र हैं या फिर परिचित लोग हैं, वे लोग जो समस्याएं खड़ी करते हैं उन चीज़ों को भी ये राहु रेखाएं दिखाती है कि समस्या खड़ी की जा रही है। ये देखिए, जब ये लंबी होके आपकी मस्तिष्क रेखा को काट देती, इसके बड़े दुष्प्रभाव देखने को मिलते हैं। ये अगर हृदय रेखा को भी काट देती, इसके और भी निगेटिव प्रभाव मिलते हैं। आगे चल के अगर ये आपके विवाह रेखा को काट देती, इसके दाम्पत्य जीवन पे बहुत ही बुरे प्रभाव पड़ते हैं। तो ये राहु रेखाएं जिस ओर जाती है वहाँ पर समस्या लेके आती है। अंक छोटा है इसलिए हम अगले अंक में इस पर विशेष बात करेंगे। आज देख लें कि जब राहु रेखा इस प्रकार से आपकी प्रमुख रेखाओं को काटते हुए आगे चली जाए तो इस पर रेखाओं की मोटाई पर भी थोड़ी ध्यान देनी पड़ती है, उससे भी फर्क पड़ता है। ये काट दे तो ये नुकसान पहुंचाता था। आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में बात करते हैं। धन्यवाद।